कांग्रेस ने 50 से ज्यादा घटिया कानून बनाए, संविधान के खिलाफ जाके कानून बनाया है, लेकिन ये जो वक्फ एक्ट बनाया है ये तो बिल्कुल संविधान के खिलाफ है। ये वक्फ एक्ट हमारी देश की एकता अखंडता के खिलाफ है, राइट टू जस्टिस के खिलाफ है। संविधान कहता है सबको जो न्याय मिलेगा वो एक जगह से मिलेगा, लेकिन वक्फ एक्ट के लिए अलग से बाकायदा ट्रिब्यूनल बन गया। ये इक्वालिटी के खिलाफ है, इक्वल अपॉर्चुनिटी के खिलाफ है, भारत की संस्कृति के खिलाफ है। और सबसे बड़ी बात ये, ये वक्फ एक्ट अन इस्लामिक है, अनकुरानिक है। अन इस्लामिक इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मजार बनाना अन इस्लामिक है, अनकुरानिक है। पूरे अरब में कहीं एक भी मजार नहीं है, लेकिन WaqfBoard मजार बना बना के जग, हमारी भारत में जगह पे कब्जा कर रहा है। दरगाह अन इस्लामिक है, अनकुरानिक है। पूरे के पूरे अरब में, कुवैत में, बहरीन में, दुबई में कहीं एक भी दरगाह नहीं है, लेकिन WaqfBoard बाकायदा दरगाह बनवा बनवा के जगहों पे कब्जा कर रहा है। पक्का कब्रिस्तान बनाना अन इस्लामिक है, अनकुरानिक है, लेकिन WaqfBoard के जरिए जगह जगह पक्का कब्रिस्तान बनाया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात यह, आज की डेट में WaqfBoard के पास जो प्रॉपर्टी है वो दुनिया के 50 देशों से ज्यादा प्रॉपर्टी है। मालदीव, मालदीव का जो टोटल एरिया है वो पचहत्तर हजार एकड़ है और WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। सिंगापुर का जो टोटल एरिया है एक लाख अस्सी हजार एकड़ है। सिंगापुर का टोटल एरिया एक लाख अस्सी हजार एकड़ है। भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ से ज्यादा जमीन है। बहरीन का टोटल एरिया एक लाख नब्बे हजार एकड़ है और भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। हांगकांग का टोटल क्षेत्रफल दो लाख पचहत्तर हजार एकड़ है और WaqfBoard का टोटल जो जगह है WaqfBoard के पास वो 10 लाख एकड़ जमीन है। डेनमार्क का टोटल एरिया तीन लाख पैंतालीस हजार एकड़ है और भारत के पास WaqfBoard, भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। फिनलैंड का टोटल एरिया तीन लाख नब्बे हजार एकड़ है और भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। मॉरिशस का जो टोटल एरिया है वो 5 लाख एकड़ है और भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। लग्जमबर्ग का टोटल एरिया छह लाख चालीस हजार एकड़ है और भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। साइप्रस का टोटल एरिया आठ लाख तीस हजार एकड़ है, भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। जॉर्जिया का टोटल एरिया नौ लाख साठ हजार एकड़ है और भारत में WaqfBoard के पास 10 लाख एकड़ जमीन है। 9 लाख से ज्यादा, अगर क्वांटिटी वाइज देखें, संख्या के हिसाब से देखें तो 9 लाख से ज्यादा प्रॉपर्टी है और एरिया वाइज देखें, क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो 10 लाख एकड़ से ज्यादा जमीन है। भा-, दुनिया में 200 देश हैं, अगर उसमें आप उनका एरिया, एरिया के हिसाब से कैलकुलेट करिए तो दुनिया के 50 देशों से ज्यादा जो क्षेत्रफल है वो भारत में वक्फ, जो दुनिया के 50 देशों का क्षेत्रफल है उससे ज्यादा हमारे पास भारत में WaqfBoard के पास जमीन है। असंवैधानिक है, अनकुरानिक है, अनइस्लामिक है और भारत में एक देश दो विधान का कॉन्सेप्ट करता है। हिंदू के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं, जैन के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं, बौद्ध के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं, सिख के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं, क्रिश्चियन के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं है, पारसी के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं है, बहाई के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं है, यहूदी के पास WaqfBoard जैसा कानून नहीं है, केवल और केवल मुस्लिम्स के पास WaqfBoard जैसा कानून है। तो एक तरीके से यह भारत के नागरिकों में जब हम कहते हैं सब लोग एक समान है, तो जब सब एक समान है और संविधान कहता है कि जो जस्टिस होगा वो बाकायदा district court, high court, supreme court के जरिए होगा, तो फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पैरेलल में एक बाकायदा वक्फ ट्रिब्यूनल क्यों बनाना? और WaqfBoard का कॉम्बिनेशन देखिए आप, WaqfBoard में एक एमएलए होगा वो मुस्लिम होगा, WaqfBoard में एक एमपी होगा मुस्लिम होगा, WaqfBoard में एक एडवोकेट होगा वकील होगा वो भी मुस्लिम होगा, WaqfBoard में एक आईएएस ऑफिसर होगा वो भी मुस्लिम होगा, एक इंजीनियर होगा टाउन प्लानर होगा वो भी मुस्लिम होगा, एक मुतवल्ली होगा वो भी मुस्लिम होगा। WaqfBoard के साथ के सातों मेंबर मुस्लिम, और WaqfBoard की एक भी इंच जमीन सरकार नहीं ले सकती। WaqfBoard पे जो पैसा आ रहा है वहां सरकार एक रुपए नहीं लेती। और WaqfBoard के जितने पदाधिकारी हैं, WaqfBoard के ऑफिस में जितना खर्चा होता है, उनके मंत्री से लेकर संतरी तक उनके यहां जितने कर्मचारी हैं, सबका जो सैलरी, वेतन, भत्ता, गाड़ी, बंगला कहां से जाता है? वह सरकार के खजाने से जाता है, यानी टैक्स पेयर के पैसे से जाता है। आप जरा सोचिए कि WaqfBoard से सरकार एक रुपए नहीं लेती है, लेकिन पूरे देश में जो WaqfBoard चल रहा है उसका वेतन, भत्ता, गाड़ी, बंगला आम जनता के करदाताओं के पैसे से जा रहा है, जो इन लोग इनकम टैक्स दे रहे हैं, जीएसटी दे रहे हैं, टोल, टोल टैक्स दे रहे हैं, रोड, रोड टैक्स दे रहे हैं, वहां से उनका वेतन भत्ता जा रहा है। इतना खतरनाक कानून तो पूरी दुनिया में नहीं बना। इसलिए मेरा यह कहना है, इस कानूनों में सुधार करने की बजाय इसको खत्म करना चाहिए। मैं क्यों इसमें अमेंडमेंट का विरोध कर रहा हूं? क्योंकि अमेंडमेंट हमने किया, लेकिन अगर WaqfBoard बचा रहा, कल को कोई सेकुलर सरकार आएगी, वो दोबारा फिर से इस अमेंडमेंट को खत्म करके पुराना वाला रिस्टोर कर देगी। इसलिए कहते हैं ना, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। भारत में एक देश एक विधान लागू होना चाहिए। संविधान यही कहता है कि एक देश एक विधान। तो ऐसे ही आप one nation one tax trust code बना दीजिए, one nation one charity code बना दीजिए, one nation one endowment code बना दीजिए, one nation one donation code बना दीजिए। भाई अगर हिंदू दान करते हैं तो उनका रजिस्ट्रेशन कहां होता है? ट्रस्ट कोड में होता है, ट्रस्ट एक्ट में होता है। तो वैसे मुस्लिम का रजिस्ट्रेशन वही होगा। अलग अलग कानून क्यों? और अलग अलग भी केवल एक कम्युनिटी के लिए। एक बार समझ में आता है कि अगर माइनॉरिटीज के लिए कोई कानून बने, लेकिन माइनॉरिटी वो भी माइनर, मुस्लिम तो माइनॉरिटी भी नहीं है, क्योंकि यूएन की डेफिनेशन कहती है any group or community which is socially, economically, politically dominant and inferior population. तो कोई भी जो आप कोई भी समुदाय जो एक परसेंट से ज्यादा होता है वो माइनॉरिटी नहीं कहलाता है। तो ऐसा भी नहीं कि हम माइनॉरिटी के नाम पे वक्फ एक्ट बना दिया।
कोई भी कम्युनिटी जो रूलिंग, जो रूल कर चुकी होती है, शासक कर चुकी होती है, वो कभी माइनॉरिटी नहीं कहलाती। तो उसके हिसाब से मुस्लिम माइनॉरिटी भी नहीं है। शासन हो चुका है पहले इस देश में, भारत में, तो उसके हिसाब से भी माइनॉरिटी नहीं है और संख्या के हिसाब से भी माइनॉरिटी नहीं है। भाई भारत के 200 जिलों में 200 जिलों में 9 राज्यों में और 1500 तहसीलों में तो हिंदू खत्म हो चुके हैं। तो वहां तो फिर वह, अगर आप माइनॉरिटी के हिसाब से कानून बना रहे तो फिर तो वहां हिंदुओं के लिए भी ऐसा कानून बनना चाहिए। इसलिए मैं सरकार से निवेदन कर रहा हूं, इस इस समस्या को जड़ से खत्म करें। भारत में एक देश एक धर्मस्थल संहिता लागू करें, एक देश एक दान संहिता लागू करें, एक देश एक संपत्ति संहिता लागू करें। प्रॉपर्टी वो चाहे WaqfBoard.